1950 से 1965 की इत्थफाक से हमारे भारत स्वतंत्र भारत का कवी करें तुम यह लगता है कि यह पहला जो चर्ण है वो स्वर्ण यूग है भारत ने जो काम किया विकास के खेत्र में साहित स्वांस्कृति कला के बारे में तीनों एकेडमिया उसी सबर बने थी विज्ञान की आर्म संस्थान बने थे और एश्याई लेखों का समेलन हुआ था पंच और्शी योजनाएं बनी थी भिलाई की निव उसी से मपड़ी थी तो वो स्वर्ण यूग था शैद इसलिए आपने उस दौर को एक जिगर लिखा है कि एक रोमेंटिक दौर है वो इतना ही कवितर में उस दौर में और वो अपनी जवानी थी तो जवानी का अपना दौर था